केंद्रिय मंत्री ने कहा सभी उद्ध्योग, सतत और हरित कारोबारी तोर तरीकों को अपनाए गांधिनगर में उद्ध्योग पत्यों के लिए B20 सम्मेलन का हुआ आयोजन बुख्य मंत्री ने लोगों से लिया सरकारी योजनाओ का फीदबैक, भीट मुलाकात कारिक्रम में पहुँचे बलवदा बाजार भाटा पाराजिले के खपरी पुरेना गाउं तेशवर में गणतंत्र धिवस की तैयारियां जोरों पर राजानी रैपूर सहित प्रदेश के सभी जिलों में परेड और अन्यकारिक्रमों का अंतिम रिहरसल और बलरामपूर जिले के नकसल प्रभावित गाउं चुना और पुंदांग में आजादी के बाद पहली बार पहुँची सड़क नमस्कार आप देख रहे हैं दूरदर्शन समाचार मैं हूँ गोपा सान्याल और अब समाचार विस्तार से G20 सम्मेलन से पहले गुजराद 15 अलग-अलग कारिक्रम कर रहा है इसके तहद गांधी नगर में उद्योग पत्यों के लिए B20 सम्मेलन का आयोजन किया गया पर जोर देते हुए कहा कि भारत चाहता है कि दुनिया प्रिथ्वे के लिए तथा हमारे बच्चों के भविष्य के लिए अधिक से अधिक संबाद करने को प्रेरित हों क्याऑ टुमूदी और फिर Positive, म्थinar आव पूम बव लाव से लए-स्टरॉट्ट्रों के तेत audio रवल से क्लिव सबस्ड वेडने के लिए बचाहता है क्या आधित करने लिक में त्प पिर खिस कर फदोप्र êज़ कन दो है इस सम्मेलन के उगाटन सत्र में केंद्रिय रेल मंत्री अश्विनी वैश्णों और G20 के लिए भारत के शेरपा अमिताब कांत समेथ अनेक गणमाने लोग शामिल हुए 22-24 जनवरी तक आयजित अनेक सत्रों में 200 से अधिक अंतरराष्टी कारोबारी प्रतिनिध्यों समेथ 500 से ज्यादा प्रतिनिध्यों ने जलवायू, परिवर्तन, निरंतर्ता, डिजिटल, बदलाव तथा वित्तियर समावेश समेथ कई वैश्विक मुद्धों पर चर्चा क मुख्यमंत्री भुपेश भगेल भेट मुलाकात के दौरान बलोदा बाजार भाटा परा जिले की ग्राम खपरी पुरायना पहुंचे, इस दौरान मुख्यमंत्री ने बलोदा बाजार विधान सबाश्यत्र के अंतरगत 89 करोड 63 लाक रुपए के विकासकारियों का लोका कारिकरम के दौरान मुख्यमंत्री ने आम लोगों से सरकार की योजनाओं के बारे में चर्चा की, इस दौरान नर्वा गर्वा घुरुवा बारी सहित कई महत्मा कांग्शी योजनाओं से मिलने वाली सुविधाओं की जानकारे ली, मुख्यमंत्री ने इस्थारी महिला पुश्पा की शिकायत पर S.P. दीपक जा को जाज के निर्देश दिये इस दोरान उन्होंने वैजनती नाम की महिला के इलाज के लिए एक लाख रुपए देने की खोश ना की मुक्यमंद्री ने बलौदा बाजार में गड़ कलेवा का शुभारम किया स्वर्ण जनती समारों के अवसर पर अनिक कारेक्रमों का आयोजन किया जा रहा है इस पात नगरी भिलाई में सेल की स्थापना दिवस के उपलक्ष में रन फॉर सेल का आयोजन किया गया जिसमें इसपात समू के लोगों ने बड़े ही उत्सा के साथ योगदान दिया भिलाई इसपात सेंतर के डारेक्टर अनिर्बान दास कुपता ने सेल सही भिलाई इसपात सेंतर बिरादरी को शुभ कामना दी साथ ही सेल की स्थापना पर भिलाई इस्फात स्यंत्र के कारेरत सभी सामाजिक लोगों का धन्यवाद ग्यापित किया अपने सफलता पुर्वा पचास साल पूरे किये जबकि सेल का उतियास तो और भी पुराना है वह सेल की स्थापना दिवस के आउसर पर बियस्पी के 729 करमचारियों को दिर्ग सेवा के लिए सम्मानित भी किया गया इस आउसर पर भिलाई इस पार्त सयंत्र के अनेक वरिष्ट अधिकारी मौजू थे देश भर में गनतंत्र दिवस की तयारियां जोर शोर से चल रही है कोरवा में भी गनतंत्र दिवस से पहले परेड और सांस्कृतिक कारिक्रमों का अंतिम पुर्वा भ्यास किया गया इस आउसर पर कोरवा कलेक्टर संजीव जहा और कुलिस अधिक्षक संतोष सिंग ने परेड का नेरिक्षन कर प्लाट्वन कमांडर से परिचलिया कलेक्टर संजी उजहा ने बताया कि करीब तीन साल बाद इस वर्ष स्कूली बच्चे गंतंत्र दिवस में सांस्कृतिक कारेकरम की प्रस्तुति देंगे इसके साथ ही विगास कारियों की जाक्यां भी निकाली जाएगी इसकी पूरी तयारी कर ली गई है पुरिस अधिक्षक संतोष सिंग ने बताया कि परेड में इस वर्ष आठ प्लाटून शामिल होंगे जिनके द्वारा आकर्शक परेड की प्रस्तुति दी जाएगी कई सालों बाद जो कोवीट के समय के बाद फुल फ्लेज़ परेड रिहलसल की तहरिया हो रही है ताकि गरतन दूरस पे पूरी परेड का जो हर साल जो होता है पराम परेड के से वो किया जा सके और इस बार कल्चर प्रोग्राम भी आई रित के गया हम लोग का एक उदिश से रहता है कि पूरी ब्यवस्ता अच्छे से बनी रहे ताकि कारकब सुछारू रूप से संपन करा जा सके इधर राजानी राइपुर में परेड के साथ ही अलंकर अंसमारों की अंतिम रहरसल की गई इस औसर पर जिले के कलेक्टर सरविश्वर नरेंद्र भूरे समेथ पुलिस विभाग के बड़े अधिकारी मौजू थे कलेक्टर शी भूरे ने बताया कि इस बार परेड को लेकर जवानों में भी खासा उत्साह देखा जा रहा है इस तरह सकती में नया जिला बनने के बाद पहली बार आयोजित होने वाले गणतंत्र दिवस परेड को लेकर खासा उत्साह देखा जा रहा है कलेक्टर नुपुर राशी पन्ना ने बताया कि पहली बार होने जा रहे कारिकरम को गरिमा में बनाने का पूरा प्रयास किया जा रहा है जो यहां पर ध्वाजा रोहन करेंगे तो उनकी गरिमा को मेंडेन करते हैं ले जिला नमी जिला सक्ती में ये कारिकरम को थी अभावे और अच्छे रूप से मिलाया जाए उनलेट निया है कि सक्ती जिले में विधान सभा अज़श्ट डॉक्टर चरंदास महंत ध्वजा रोहन करेंगे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी पिछले वर्ष की तरह इस साल 27 जनवरी को देश के चात्र चात्राओं से परिशा पे चर्चा के तहत बाचीत करेंगे इसके पूर्व केंद्रे विध्याले जगदलपूर में विभेन स्कूलों के चात्र चात्राओं के बीच चित्रकला पेंचिंग प्रत्योगिता का आयोजन किया गया केंद्रे विद्याले जगदरपूर के प्राचारिय संतोष कुमार पॉल ने बताया कि पिछले दो वर्षों में कोरोना वायर्स संक्रमन अधिक होने की कारण विद्यार्थियों की पढ़ाई में भी कुछ बाधा आई थी चात्र चात्राओं ने कहा कि परिशा का नाम आते ही उनके मन में तनाव आ जाता है लेकिन प्रधार मंत्री नरेंद्र मोधी द्वारा परिशा के पूर्व हम विद्यार्थियों से परिशा के सम्मन में चार्चा करते हैं तो तनाव कम हो जाता है और हमारे मन में परिशा को ल शिल पिलिख लेए कि आप जाता स्ट्रेस मखनों और इस्ट्रेस वो सके रिलीज विल कर सके और स्टुडेट मोटिवेट कर सके जुटूर कर सके अच्छा कूछ पदा लगा है कि परिक्षा के चैनले तरह होते हैं मच्चों के बाइन बॉट भी सवाल होते हैं दूनसब का न इसी कड़ी में इसपातनगरी भिलाई के सभी स्कूलों में परिशा पे चर्चा को लेकर काफी उत्सा का वातावरन बना हुआ है भिलाई के MGM स्कूल में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की स्कूली विद्यातियों से बाचीर करते हुए सेलफी जोन बनाया गया है स्कूल के प्राचारे बीडी थरकन ने बताया कि प्रधानमंत्री बच्चों से परिशा को उत्साव की रूप में बनाने की प्रे ना देते हैं इससे बच्चों का आत्म विश्वास बढ़ता है आगे जाके ये कई सारी परिक्षा हैं चाहे वो competitive exam हो या फिर informal exam हो वो सारे exam के लिए ये बड़ा अच्छा practice है और ये हमें बताता है कि परिक्षा एक part of life है इसको एक बड़े ऐसा नहीं लेना चाहेगी ये आखरी पड़ाव है तो इसमें तो बड़ा help होगा है बच्चों का कहना है कि प्रधार मंत्री जी का उत्बोधन सुनने के लिए वे काफी उत्साहित है हम लोग को में बहुत उत्सा है और उसमें बहुत सारे हमारे प्रश्णों का सवाल प्रश्णों का जवाब भी हमें मिलेगा और हमारा जितना भी तनाव है और हमें घबराहाट हो रही है परिक्षा को लेकर वो सबसे हम मुक्त हो जाएंगे और हमें जैसे कोई भी डाउट है और हमें अगर मौका नहीं भी मिलता है और तो मतलब वहां इतने सारे बच्चे हैं कि हमारा डाउट किसी ना किसी माध्यम से उनके पास पहुची जाएगा, हमारा डाउट ट्लियर हो जाएगा उनके सब बहुत उकसाहित हैं परिक्षा पे चर्चा को लेकर अपने प्रेशन भी जाएगे और वो हमारी प्रेशन का जवाब देंगे पुलेकन यह है कि परिक्षा पे चर्चा का मुख्य कारिक्रम नई दिली के ताल कटोरा इस्टेडियम में आयोजीत किया जाएगा जबकि देश के अन्य प्रदेशों के बच्चे वर्चुल माध्यम से इस कारिक्रम से चुड़ेंगे चटेश गड में बलरामपूर जिले के नकसल प्रभावित सरहदी गाउं चुना और पुंदांग में आजादी के बाद पहले बार सड़क पहुंची अलगवक दस साल से बंद सापता ही बाजार की रौनक भी रोट आई है वही गाउं में CRPF और जिला पुलिस बलका कैम भी स्थापित हो गया है जिससे अब ग्रामिनों के मन से नकसलियों का भय दूर हो गया है जिले के कलेक्टर विजय दायाराम के ने कहा कि गाउं को विकास से जोड़ा जा रहा है जहां पर राज्य सरकार की गौठार योजना की तहट गौठान का निर्मान भी कराया जा रहा है जिससे पशु पालकों से गोबर की खरीदी भी शुरू की जाएगी गामीन चलक योजना का रोड जो स्विकृत हुआ था वो भी सुरक्षा के दृष्टिकों के दिखते हुए वहाँ पर दिक्कत हो रहा था और 2017 में से बंद हो गया था अभी लोग वहाँ पर मोटरेबल रोड हम लोग बना चुके हैं जैसे आपने बताया कि वहाँ पर जो मार्केट भी लग रहा है मैं समझता हूँ कि जिस किसी भी एरिया में प्री ट्रेड और कॉमर्स जहाँ पर होना शुरू हो जाता है वहाँ अपने आप सुरक्षा के दृष्टिकों से महत्पु माना जा सकता है जिले के पुलिस अधिक्षक मोहित गर्ग ने बताया कि CRPF तथा जिला पुलिस के कैम्प खुलने से अब आसानी से अपने डैनिक कामकाज कर रहे हैं लोगों का भरोसा सरकार के पती बढ़ रहा है जो भी साशकी हैं नीतियां हैं और जो गॉर्मेंट स्कीम से वेलफिर स्कीम से उनको पुछाने के लिए हमने जिले में और हमारे जो चत्तिसगर जारकन बॉर्डर है बुड़ा पाड जो एरिया है जो हमेशा से नकसल हब रहा है एक बड़ा उनका डगाउट रहा है कारे में काफी का गती आई है और अभी हम लोग पुंचना पुंदात तगार्त वर्क रोड कंप्लीट करा पाए हैं कलवर्ड का काम अभी चल रहा है पर हमें पुरी उमीद है कि जो पक्का सडक है वो भी बारी से पहले बन जाएगी और उसी के साथ साथ जो बाकी सुविधाई हैं जो बाकी फैसिलिटीज हैं टॉमेंट स्कीम हैं उनका भी करियानवन लगातर भाँ जारी है ग्रामिनों का कहला है कि अब वे काफी राहत महसूस कर रहे हैं सडक के बनने से उन्हें अब आवा जाही में परेशानी भी नहीं होती सरकार की सभी योजनाए गाउं में पहुँचने लगी है यहां एको सियार ने भूख रहा था अभी परशासन जीला परशासन बल्रामपूर के अतना किया है न और हमारे जार्खंड और च्छतिसगर के बाडर में है यहां सियार में रहता है नर्शली पिठी बुढ़ा पहार के अग्म जबदबा बनाता है बस एक कारण के चलते हैं जीला परशासन अधिकारी लोग एतना ध्यान दिये हैं जे बहुत अच्छा किये हैं लोग जनता लोग आम जनता खूस हैं बहुत तरीके से खूस हैं दोपैसा कमा रहा हैं उलेकन यह है कि 36 गर सरकार नकसल प्रभावित इलाकों में विश्वास, विकास और सुरक्षा का उदेश्च लेकर लोगों के बीच पहुंच रही है और इसी के साथ यह समाचार बुलेटनी ही समाप्तुआ मन की बात है जनजन की